Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa twenty of March 2024। कई सारे स्टॉक स्पेसिफिक सॉलिड न्यूज़ हैं जिनको कि हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि निफ्टी 50 और निफ्टी बैंक में तो वही हो रहा है जैसा पिछले कई दिनों से होता चला आ रहा है। जिस लेवल पे मार्केट ओपन हुई उसी लेवल पे, प्रिसाइज उसी लेवल पे मार्केट क्लोज हुआ है। ऐसा आज का दिन नहीं हुआ है। आप पिछले कितने सारे दिनों को देखते चले जाइए दोस्तों, बड़ी बड़ी विकें, लंबी लंबी विकें दिखाई पड़ रही हैं आपको, मतलब इनकी जो बॉडी है वो बड़ी बड़ी दिखाई पड़ रही है। But at the same time जहाँ पर इसके you know main candle के बारे में बात होगी वहाँ बिल्कुल छोटी सी कैंडल, लंबी लंबी विक्स दिखाई पड़ रही हैं। मार्केट में वॉलेटिलिटी काफ़ी है, लेकिन इस समय दोस्तों मार्केट में Option Writing की ट्रेडिंग, Option Writing की स्ट्रेटजीज, Option Writing ही मुनाफा करके देगी, क्योंकि वो विक्स ऑलरेडी अच्छा खासा राइज अप हो रखा है। अब कई सारे लोग कहेंगे सर मार्केट अगर वोलेटाइल है तो ऑप्शन बाइंग की अपॉर्चुनिटी भी बनती है, लेकिन दोस्तों मार्केट में आप ऑप्शन बाइंग या फिर ब्रेकआउट के ट्रेड्स आप कब लेते हैं, ब्रेकआउट के ब्रेकडाउन के ट्रेड्स कब लेते हैं? जब वो अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स को ब्रीच करें। दोस्तों फॉर इंस्टेंस दोस्तों आज के दिन के बारे में बात करें तो forty six thousand, you know, forty six thousand का लेवल एक क्रूशियल लेवल था, जिसके नीचे अगर मार्केट सस्टेन करता है एक डायरेक्शनल मूव, एक बड़ा डायरेक्शनल मूव आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए था। बट अल्टीमेटली क्या हुआ, 46,000 के यू नो लेवल के नीचे जैसे ही एक कैंडल क्लोज हुई, नेक्स्ट कैंडल ग्रीन उसके ऊपर, मतलब there is no confirmation at all. That is a precise reason market अपने नीचे के लेवल पर सस्टेन नहीं कर रहा है, ऊपर बाउंस बैक कर रहा है, ऊपर के लेवल पर सस्टेन नहीं कर रहा है, 46,500 के लेवल पर सस्टेन नहीं किया, अल्टीमेटली नीचे गिर गया। सो दोस्तों market is pretty much range bound, इसको वॉलेटाइल मूव नहीं कहेंगे, इसको चॉपी मूवमेंट कहेंगे। Right word is the choppy movement. Out of 2200 stocks आज के दिन दोस्तों करीब 1300 stocks गिरते हुए दिखाई पड़ रहे थे। एडवांसिंग stocks वर 960, मतलब आज के दिन भी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग ज़्यादा ही थी। अब आप जिस लेवल पे क्लोजिंग हुई उनको देखिए, 21,839, कल के दिन भी 21,800 के नीचे 21,800 पे क्लोजिंग हुई थी, 800, 810 to be precise. Nifty bank 46,310। दोस्तों कल के दिन भी निफ्टी बैंक में कोई ज़्यादा खास बड़ा, यू नो, बड़ा, यू नो, क्लोजिंग ऊपर या नीचे नहीं हुई थी। अल्टीमेटली क्लोजिंग उसी लेवल पर हुई थी जिस लेवल पर ओपनिंग हुई थी। तो बेसिकली ये सारे के सारे हथकंडे हैं, ये सारे के सारे तरीके हैं ऑप्शन के प्रीमियम को ईट अप करने का। वैसे आज मॉर्निंग में ऐसा लग रहा था कि मार्केट अगर 22,000 के लेवल के ऊपर अगर सस्टेन करेगी तो एक बड़ा अच्छा मूव आएगा, ऐसी उम्मीद मैंने भी लगा रखी थी दोस्तों। काफ़ी दिनों से मैं भी सोच रहा हूँ कि एक बड़ा डायरेक्शनल मूव हो, बड़े लेवल्स ब्रेक हों, लेकिन बड़े लेवल्स के अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास आते ही वो सीधे वहीं से रिट्रेस कर जा रहा है। अगर आप बात करें ग्लोबल मार्केट्स की तो ग्लोबल मार्केट्स में भी सेम हाल है। अगर आप यूरोपियन मार्केट्स को देखें सेम वही बारह पॉइंट पैंतीस पॉइंट, डाउ जोन्स एक पॉइंट, माई गॉड, गिफ्ट निफ्टी तो बिल्कुल शांति हो गया। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो मार्केट में ज़्यादा कोई यू नो खास बड़ा move on the down side on the up side नहीं एक्सपेक्ट करना चाहिए। हम लोग की तो जो Option Writing की स्ट्रेटजीज हैं उनको हम लोग डिप्लॉय करके चिल करते हैं और ऑप्शन बाइंग की अपॉर्चुनिटी को ढूंढते ज़रूर हैं, लेकिन दोस्तों मार्केट को उस लेवल के ऊपर सस्टेन भी तो करना ज़रूरी है।
और कोई भी ट्रेड लें, अपने छोटे टारगेट्स रखें, कीप टारगेट्स ऑफ 20-25%। और अल्टीमेटली मैं दोस्तों ऑप्शन के प्रीमियम की बात कर रहा हूँ, ऑप्शन का प्रीमियम में 20-25% के अपसाइड अगर आपको मिलती है मेरे हिसाब से दैट्स मोर देन इनफ। और स्टॉप लॉसेस को छोटा रखें क्योंकि मार्केट चॉपी है, तो keep the stop losses somewhere close to 10-15% ताकि आपको बड़े लॉसेज नहीं होने चाहिए। अगर बड़ा, बड़ा नो लेवल ब्रीच कर जाता है तो बड़े टारगेट्स आपको जरूर मिले, one is to five, one one is to six के टारगेट्स आपको मिल सकते हैं, but keep the stop losses intact. Top gainers के बारे में बात करें, आशा मोटर्स आज 4% के आसपास ऊपर था। मारुति आज पहली बार लाइफ टाइम हाई 12,000 के लेवल्स को टच किया। इसके अलावा power grid, Nestle, ONGC were the other top gainers. कल के दिन नेस्ले गिरा हुआ था और दोस्तों मैंने कल के दिन भी आपको बताया था नेस्ले, टीसीएस ये वो शेयर्स हैं जो कि गिरावट में you know accumulation की अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है। आज के दिन के टॉप लूजर्स के बारे में बात करें दोस्तों, आप खुद देखिए, टाटा स्टील 2%, टाटा कंज्यूमर्स 2%, Tata Motors almost close to 2%, Axis Bank Cipla were the other top losers. दोस्तों आज मैं शाम को सोच रहा हूँ कि जितने भी टाटा ग्रुप के stocks हैं इन सभी stocks की एक सेपरेट एनालिसिस, एक सबके चार्ट्स को सेपरेटली स्टडी करेंगे। कैसा लग रहा है दोस्तों आइडिया आपको? Do let me know in the comments. Of course कुछ स्टॉक ऐसे भी डिस्कस करेंगे जिसमें कि एक अच्छा पोटेंशियल दिखाई पड़ सकता है, लेकिन टाटा stocks को मैं स्टडी करना चाहता हूँ, काफ़ी दिनों से मैं ये मेरे पाइपलाइन में है। आज मैं दोस्तों उसको डेफिनेटली स्टडी करूँगा ही करूँगा। दोस्तों बात करें हम लोग आउट परफॉर्मिंग stocks के बारे में, जिन stocks में लास्ट एक हफ्ते में अच्छी बाइंग हुई है उसमें लीड कर रहा है मारुति 6.5% अप, बजाज फाइनेंस छः परसेंट, I T C साढ़े पाँच percent, Kotak Mahindra bank is almost five and half percent and Bharti Airtel भी एक हफ्ते में अच्छा रनअप किया है। तो ये वो सारे stocks हैं जहां पर वैल्यू बाइंग हुई है, क्योंकि ये सारे के सारे stocks पिटे हुए stocks हैं, फिर चाहे वो बजाज फाइनेंस हो या फिर I T C हो, कोटक महिंद्रा बैंक तो सालों हो गए, भारती एयरटेल तो अच्छा रनअप कर रहा है क्योंकि भारती एक्सा हेक्सा का I P O आने वाला है और उसमें भारती एयरटेल का आई थिंक 70% का स्टेक है। अंडर परफॉर्मिंग stocks के बारे में बात करें तो दोस्तों लास्ट एक हफ्ते में जहां सबसे ज़्यादा गिरावट है उनमें लीड कर रहा है बीपीसीएल साढ़े छः percent, N T P C six and half, Tata Consumers, Tata Motors, Power Grid are the other top under performers. लेकिन दोस्तों एक, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जिसमें कि मैं डेली आपको तवज्जो देता हूँ, ये डेटा है डिलीवरी परसेंटेज का। पिछले दिन के कंपैरिजन में कहाँ पर आपको ज़्यादा डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा है दोस्तों, लीड कर रहा है TCS almost close to 80 percent के आसपास का हाई डिलीवरी परसेंटेज है as compare to previous day. दोस्तों टीसीएस कल के दिन भी हम टीसीएस और नेस्ले दो stocks के बारे में हम लोगों ने कल के दिन डिस्कशन किया था। इसके अलावा दोस्तों अगर आप देखें तो आईटीसी, आईटीसी भी अपने नो 500 के लेवल से 400 के लेवल से पहुंच गया है, 20% का करेक्शन। अपोलो हॉस्पिटल 7000 के लेवल से अभी अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट 6200 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो वो सारे के सारे stocks हैं जिनको कि मार्केट एक्यूमुलेट कर रही है, सारे के सारे stocks निफ्टी 50 के stocks हैं।
अगर आप मुझसे पूछे कि निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक में क्या व्यू निकल करके आ रहा है, तो दोस्तों मेरा व्यू अभी भी निफ्टी फिफ्टी को लेकर के सेम ही है कि निफ्टी फिफ्टी का 21,900 के नीचे रहता है तो ये एक वीक सिग्नल है। इनफैक्ट मैं तो आज ये सोच रहा था कि हो सकता है 22,000 के लेवल्स के ऊपर क्लोजिंग हो जाए, तो यहाँ से फिर हमारा जो व्यू है वो थोड़ा चेंज होकर के बुलिश हो, बट अभी भी हमारा stance is same negative only, क्योंकि 21,900 के लेवल पे दोस्तों अगर आप इसके चार्ट को देखें तो आपको समझ में आएगा कि ये जो आज के दिन कार्रवाई हुई है ये एक रीट्रेसमेंट की कार्रवाई है। लेकिन दोस्तों अगर क्लोजिंग के बारे में बात करें तो बहुत बुली, बहुत बियरिश क्लोजिंग नहीं हुई है, क्योंकि अल्टीमेटली वहीं जहां ओपन हो रहा है वहीं क्लोज हो रहा है, you can't help it much. और अगर आप देखें आज के दिन कैसे ओपनिंग हुई थी जिस लेवल पर, वहाँ से नीचे ऊपर ultimately closing same place. So you know market has to close above 22,000 levels to be bullish. तो जब तक अगर आप you know ये सोच रहे हैं कि मार्केट ऊपर क्यों नहीं जा रही है, तो सो मार्केट ऊपर नहीं जाएगी। और मार्केट ऊपर क्यों जाए अभी ये तक तो पता नहीं है कि मोदी जी आएंगे कि राहुल जी आएंगे, क्योंकि इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बाद में तो मोदी जी के you know कि उस पर काफ़ी सारे क्वेश्चंस उठ रहे हैं। एक छोटा सा, चाहे जितना भी छोटा हो या फिर जैसा भी आप समझें, एक डेंट तो लगा ही लगा है, तो जिसकी वजह से सेंटिमेंट्स में थोड़ा सा नेगेटिविटी है और यही नेगेटिविटी मार्केट फैक्टर इन करने की कोशिश कर रही है। Although you know chances of BJP losing are still very meagre, लेकिन दोस्तों अभी भी डेढ़ महीना बाकी है, डेढ़ महीने में कुछ भी हो सकता है। सो ओवरऑल अगर आप देखें दोस्तों तो ओवरऑल सिनेरियो यही है, मार्केट फैक्टर इन करने की कोशिश कर रही है वर्स्ट, और फिलहाल अभी इतना वर्स्ट भी नहीं है। अगर आप निफ्टी बैंक के बारे में बात करें तो आज उसने 46,000 के नीचे क्लोजिंग देनी थी, अगर क्लोजिंग देता तो एक वीक सिग्नल होता, बट अल्टीमेटली 45,850 के लेवल से एक बाउंस बैक लिया और फिर वही फ्लैट क्लोजिंग हो गई। तो इसी लेवल पर अगर आप देखें तो लास्ट चार पाँच दिनों से मार्केट बिल्कुल रेंज बाउंड ट्रेड कर रही है। क्या ऑप्शन डेटा हमें कुछ क्लू कुछ दे रहा है? अगर हम लोग पुट कॉल रेशियो को देखें, पुट कॉल रेशियो 0.62 जो कि एक बियरिश साइन को दर्शाता है और बियरिश साइन को दिखाता है, तो फिर कहाँ पर क्लोजिंग क्या क्या पोजीशंस क्रिएट हो रखी हैं, ऑप्शन ओपन इंटरेस्ट क्या है, तो सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग अभी भी 22,000 के लेवल पर ही हो रखी है, मतलब 22,000 के लेवल टूटते हुए दिखाई नहीं पड़ रहे और अगर बाई चांस 22,000 के लेवल टूटते हैं तो एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। परंतु परंतु ये कब होगा? जब 22,000 के ऊपर निफ्टी 50 ब्रेक करेगा, और पहली चीज़ ब्रेक करेगा और ऊपर सस्टेन करेगा। सिर्फ टच करने से नीचे आ जाने से कुछ नहीं होगा, sustain, it has to sustain. अगर सस्टेन करता है करीब आधे घंटे तो एक शॉर्ट कवरिंग की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। बट ओवरऑल अगर आप देखें तो call writing is more aggressive as compare to put writing. यही रीज़न है, यही प्रिसाइज रीज़न है कि मार्केट में आपको बीयरिशनेस दिखाई पड़ रही है। दोस्तों स्टॉक स्पेसिफिक न्यूज़ के बारे में बात करें, सबसे पहला स्टॉक है एचएएल। अब दोस्तों एचएएल को अगर आप देखें तो उसमें आज के दिन एक दो बड़ी न्यूज़ है। सबसे पहली चीज़ तो इस प्रकार की न्यूज़ आ रही है कि गवर्नमेंट Next generation fighter aircrafts, warship, utility helicopters को प्रायोरिटी देगी कंस्ट्रक्शन सेक्टर में। इसके अलावा एक और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, गवर्नमेंट ने पचास हज़ार करोड़ रुपए का डिफेंस एक्सपोर्ट का टारगेट रखा है नेक्स्ट फोर इयर्स। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब यह है कि अगले चार सालों के अंदर government no fifty fifty thousand crore का डिफेंस एक्सपोर्ट करेगी ही करेगी। अब उसके लिए क्या कर क्या कर सकते हैं? भाई सिंपल चीज़ है, उसके लिए नई कंट्रीज़ के साथ एमओयू किया जाएगा, कंट्रीज़ के साथ मिला जाएगा, उनको बताया जाएगा, अपनी डिफेंस पोटेंशियल को शोकेस किया जाएगा। तो जितने भी stocks हैं डिफेंस से रिलेटेड उन पे आपकी नज़रें होनी चाहिए। प्राइमरली अगर आप मुझसे पूछें तो दो तीन stocks हैं जो कि प्राइमर प्राइमरली जिस पे कि आपकी नज़रें हो सकती हैं। One among them is H L, second among them is B E L, क्योंकि ये दोनों मेजर कंपनीज़ हैं जो कि डेट फ्री भी हैं और इनमें पोटेंशियल भी ज़्यादा है और ये वो उस सेक्टर को बिलोंग करती हैं जिनका कि डिमांड वर्ल्ड अक्रॉस बहुत ज़्यादा है। अगर आप बात करें एच एल के चार्ट की तो दोस्तों एच एल प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है ट्वेंटी नाइन हंड्रेड नाइन्टी थ्री पे, स्टॉक थर्टी फोर हंड्रेड के लेवल से थोड़ा सा ही रीट्रेस किया है। लेकिन दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक में और गिरावट हो सकती है, कम से कम अट्ठाईस सौ लेवल तक का एक इंपॉर्टेंट टेक्निकल लेवल है जहां तक स्टॉक आने की क्षमता रखता है। तो this is the first level जिस पे कि सोचा जाएगा कि एच एल में अब क्या किया जाए, मतलब पोजीशन बनाई जाए कि नहीं बनाई जाए। अगर यहाँ से बाउंस बैक होता है तब तो ठीक है, अदरवाइज ये लेवल भी ब्रीच कर जाता है तो काफ़ी तेज़ी से गिरावट हो सकती है towards the level of twenty six hundred. अच्छा स्टॉक है, अच्छा पोटेंशियल है, अच्छा सेक्टोरल ग्रोथ भी दिखाई पड़ी है हमको पास्ट में, फ्यूचर में भी दिखाई पड़ेगी, बट स्टॉक इस समय थोड़ा सा ओवर बॉट ओवर वैल्यूड होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। मेरे हिसाब से let the stock cool down to levels of twenty eight hundred और ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, इस जोन पे आने के बाद ही कुछ सोचा जाएगा। नेक्स्ट हो गया दोस्तों टाटा मोटर्स, जिसमें कि डेली न्यूज़ आती हैं। कल के दिन रिकॉल की न्यूज़ थी कि यूएस से अपनी जैगुआर लैंड रोवर की कार्स को रिकॉल कर रहे हैं। इसके अलावा आज के दिन न्यूज़ थी कि नौ हज़ार करोड़ का नया प्लांट वो you know Hyundai से कॉम्पीट करने के लिए स्टार्ट करने वाले हैं। और स्टॉक में दोस्तों कई प्रकार की न्यूज़ आती रहती हैं, गुड बैड अगली। अभी कुछ दिनों पहले न्यूज़ थी कि टेस्ला इंडिया में आने वाला है क्योंकि इंपोर्ट ड्यूटी कम की जा रही है for for those people, for those companies, for those foreign companies जो कि इंडिया में इलेक्ट्रिकल व्हीकल को असेंबल करेंगी, मैन्युफैक्चर करेंगी। सो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछे तो इन सभी चीज़ों में एक टाटा मोटर्स के लिए थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं नेगेटिविटी दिखाई पड़ रही है। अब दोस्तों ये नेगेटिविटी डाली जा रही है, ये नेगेटिविटी है क्या है दोस्तों, स्टॉक के जो वन थाउजेंड के टारगेट्स थे वो ऑलरेडी अचीव हो गए। Let the stock retrace to the levels of eight eighty, ये चीज़ मैं डेली आपको बताता हूँ। और लेकिन अब दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि स्टॉक में क्या हो रहा है, स्टॉक में डेली ही न्यूज़ फ्लो आ रही है। There is a news flow which is coming daily. Let the stock crack correct, let the stock crack. And अगर यहाँ पर स्टॉक एक अच्छे वैल्यू बाइंग जोन के आता है दोस्तों, टेक्निकली अगेन बाय करना है नहीं करना, that happens to be your choice, but ultimately what is visible on charts that of course we can always discuss. Next होगा दोस्तों एस्टर डीएम, जिसमें कि कई महीनों पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था कि वो अपने गल्फ़ कंट्रीज़ के ऑपरेशंस को और इंडिया के ऑपरेशंस को सेपरेट करना चाहते हैं, डीमर्ज करना चाहते हैं और इसके लिए उन्होंने अपने इन्वेस्टर से अप्रूवल भी लिया है, वोटिंग भी कराई थी और जो कि सक्सेसफुली डीमर्ज भी हो जाएगा, that is very very sure. Stock के बारे में बात करें दोस्तों, स्टॉक में हम लोगों ने अपनी पोजीशन को क्रिएट किया था when the stock was trading at the price of 340 350 इस टाइम पर, और वहाँ से स्टॉक गया एज हाई एज 480। अभी स्टॉक वहाँ से थोड़ा सा रिट्रेस कर रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल रिट्रेसमेंट ऑलरेडी हो चुका है। If you ask me, stock का जो टेक्निकल चार्ट है वो हमको दिखाता है कि स्टॉक फोर एटी फाइव हंड्रेड के लेवल से रिट्रेस करके नेक्स्ट अपसाइड के लिए तैयार होता हुआ दिखाई पड़ा। इनफैक्ट आज के दिन स्टॉक में ऑलमोस्ट फोर सिक्सटी, फोर सेवेंटी तक के लेवल्स दिखाई पड़े थे, लेकिन स्टॉक रिट्रेस हो गया। बट ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट, एक हेल्दी हेल्दी रिट्रेसमेंट कंप्लीट हो चुका है और स्टॉक अपनी फ्रेश लेग के लिए जाता हुआ, अपसाइड के लिए जाता हुआ दिखाई पड़ रहा है। So this is one thing which you should be aware of. Next stock है दोस्तों हडको, जिसमें कि कंपनी ने डेढ़ रुपए का इंटरिम डिविडेंड डिक्लेयर किया है, प्लस चालीस हज़ार करोड़ का फंड रेजिंग का प्लान भी डिक्लेयर हुआ है और board has also approved increase in overall borrowing limit to 1.5 lakh crore, जो कि पहले फाइव, जो कि पहले 1 लाख करोड़ थी। तो अभी पचास हज़ार करोड़ का और बोरोइंग हडको कर सकता है। सिंपल चीज़ दोस्तों, जब कैपिटल होगी तभी आप उसको इन्वेस्ट करेंगे, जब आप इन्वेस्ट करेंगे मतलब यूज़ में लाएंगे तभी आपका रेवेन्यू और प्रॉफिट जनरेट होगा। हडको के बारे में बात करें, स्टॉक ट्रेड कर रहा था जस्ट you know पचास साठ रुपए के प्राइस पे, stock went as high as 220, extremely extremely overbought levels. मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक में थोड़ा सा कूल डाउन होने की ज़रूरत है। फिलहाल इस स्टॉक से भी at least I will stay away for some time. एक स्टॉक दोस्तों जिसके बारे में हम लोगों ने तीन दिन पहले डिस्कस किया था कि स्टॉक में वन इस टू वन का बोनस आ सकता है। स्टॉक का नाम है अनूप इंजीनियरिंग। स्टॉक 2499 के प्राइस है। 2499 दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि ये हमारा <laughs> डायमंड प्लस मेंबरशिप का लेवल है 2499। वहाँ से स्टॉक में बाउंस बैक आया, stock went as high as 3300 levels. आज के दिन दोस्तों स्टॉक में बोनस, बोनस शेयर इशू का कंफर्मेशन आया और वहाँ से स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी है। सो ये दोस्तों मार्केट में क्या है, buy on rumour and sell on news. Stock 2400 से सिर्फ, सिर्फ तीन चार दिनों के अंदर इतने हाई से पहुंच गया और आज प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ी है। स्टॉक के बारे में बात करें दोस्तों, स्टॉक का एक हेल्दी रिट्रेसमेंट लेवल है you know twenty nine hundred to three thousand levels, जो कि स्टॉक ऑलमोस्ट आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ से स्टॉक में एक रिट्रेसमेंट के बाद एक फ्रेश अपसाइड की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। ओवरऑल एक बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है, बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस है। इस स्टॉक पर भी आपकी नज़रें हो सकती हैं और साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो आपको वन इस टू वन का बोनस भी मिलेगा। Last but not the least, a very interesting chart दोस्तों, ये स्टॉक है सिम्फनी और सिम्फनी बहुत अंडर परफॉर्म कर रहा है पिछले कई सालों से, क्योंकि सिम्फनी क्या बनाती है, सिम्फनी बनाती है कूलर। जान मतलब हर पूरी दुनिया में सिम्फनी का जो फेमस बिजनेस है वो है कूलर्स, समर कूलर्स।
लेकिन दोस्तों आजकल कूलर लगाता कौन है? हर कोई एसी लगवाता है। और यही रीज़न है दोस्तों stock has been under performing. Stock बाईस सौ रुपये पे ट्रेड कर रहा था 2018 में, वहाँ से हर साल दोस्तों ये स्टॉक सिर्फ गिरता है, गिरता है, गिरता है, उठता कभी नहीं है। और अभी स्टॉक कहाँ पर पहुँच गया है? उस लेवल पर जिस स्टॉक, ये स्टॉक जब 2015-2016 पे ट्रेड कर रहा था, ये स्टॉक 2016 पे जिसने बाय किया है, 2024 में 8 साल बाद भी ये स्टॉक उसी प्राइस लेवल पे मिल रहा है। What are destruction of wealth. But अगर आप मुझसे पूछें इस साल क्या पॉसिबिलिटी, इस साल भी जम के गर्मी पड़ने वाली है दोस्तों, और जम के कूलर और फैंस की रिक्वायरमेंट होगी। सिम्फनी पे आपकी नज़रें हो सकती हैं, but again a very very high risk stock. इस स्टॉक में पोजीशन क्रिएट करने का तभी मतलब बनता है जब ये स्टॉक 1000 के लेवल्स को ब्रीच कर दे। तो 1000 के लेवल्स को ब्रीच करता है दोस्तों, fresh upside, fresh potential, fresh दम दिखाई पड़ेगी। क्योंकि अगर इसने 800 के लेवल्स को ब्रीच कर दिया, उल्टा अगर इसने 800 के लेवल्स को ब्रीच कर दिया दोस्तों, ये आपको मेरी बात समझ में आ रही है, तो ये स्टॉक आप समझ सकते हैं कितनी बुरी तरीके से गिर सकता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट है, मैं चाहता हूँ इसको आप स्टडी करें, वॉच लिस्ट पर रखें और 1000 के लेवल्स को पे अलर्ट लगा करके रखें। That's all from my side friends. किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी ड्यू रिसर्च डेफिनेटली करें and do consult your financial advisor, और हेल्थ और टर्म इंश्योरेंस डेफिनेटली लें। ये दो इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, do watch them. मैं आपको दोस्तों डेली रिमाइंड इसलिए करता हूं क्योंकि मार्च का महीना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। You will be able to save on taxes also if you you know of course insure your wealth and insure your health as well. Thank you so very much. Bye bye for now.